एगाइज वेलकम बैक टो माई चैनल मैं रूची का स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल व्यूटी टेल पर और आज मैं आपके लिए प्रोड़क्ट रिव्यू लेकर आई हूँ और जिसमें मैं रिव्यू करने वाली हूँ निविया सिया स्मूध बोडी लोशन का और कि यो काफी फेमस प्रोड़क्ट है काफी दिनोंसे मार्केट माया हुआ है लेकिन में इसका रिव्यूज इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि यह मेले काफी हलपुफुल रहा है जैसे मेरी स्कीन काफी ड्राइओ नियुकर में यूट्र आती तो मेरी श्किन हो जादे लिए ब कोई भी लोशन अप्लाइ करती थी बट मुझे कभी भी कोई अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता था मैंने काफी यूट्वीब पर काफी सर्च किया कि मेरी जो ड्राइ स्की प्रोड्म को सोल्व करने के लिए कोई अच्छा सा लोशन मिल जाए तो मुझे इस लोशन के काफी अच्छी रिड्यू इस पर दिखाए दिये तो मैंने से अपने लिये परचेज किया और जब मैंने से ट्राइ किया तो मुझे काफी अच्छा रिजल्ट मिला तो इसलिए मैं आपके लिए इसका review लेकर आई हूँ कि साइद आप मेंसे भी कुछ person ऐसे होंगे जो dry skin की problem को फेस कर रहे होंगे तो मैं ये video उन ही के लिए लेकर आई हूँ साइद ये लिए थोड़ी सी helpful हो जाए तो चलिए अब इस product के बारे में जानते हैं तो सबसे पहले बात करूंगे मैं इसकी packaging की तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि एक light blue color की bottle type में आता है जिसके ओपर यहां पर एक pump लगा हुआ है और जिसका pump थोड़ा जो है dark navy blue color में आता है और इसके आगे यहां पर उन्हेंने मैंसन किया है निव फोटेटा डीप मोईस्टर नीविया बोडी मिल्क सिया स्मूथ और नीचे इनन इहां पर मैंसन किया है with deep moisture serum and siya butter dry skin यानि वो यह claim करते हैं कि यह dry skin वालों के लिए है जब मैं इसे purchase किया था तो कुछ मुझे इस पर discount मिल गया था तो मुझे कुछ कम price में ही मिल गया था उसके बात बात करूंगी मैं इसमें आपको कितना product मिलता है तो आपको मिलता है 400 ml product अब मैं बात करूंगी इसकी जो है self life की तो इसकी जो manufacturing date है वो है 12 2018 and इसकी जो expiry date है वो है 5 2021 यानि 3 years तक आप इसे easily use कर सकते हैं गाई अब मैं बात करूंगी कि वो claim क्या करते हैं तो उन्होंने claim क्या है कि उन्होंने इसमें सिया बटर और जो moisture serum होता है वो add क्या हुआ है और आप सभी अच्छी तरह से जानते होंगे कि जो सिया बटर होता है वो हमाई skin को काफी अच्छी से moisturize रखता है तो यह काफी अच्छी बात है उसके बाद इन्होंने claim किया है कि इसके जो है आप एक बार आप्लाई करने के बाद यह 48 hours तक आपकी skin को अच्छे से moisturize रखेगा तो 48 hours तो नहीं बट मैं यह कहूंगी क्योंकि मैं इसे अप्लाई कर रही हूं तो मैं अपना experience आपको बताऊंगी कि यह पूरे दिन आपकी skin को अच्छे से मोशिराइज रखता है क्योंकि आप जब अगले दिन शावर लेंगे तो आपको यह reapply करना ही पड़ेगा उसके बाद मैं बात करूंगी जो इसके में ingredient इन्होंने डाले हैं वो है और इसके नीचे यह सायद पता नहीं क्या है मुझे नहीं पता और यहां पर उन्हें अपनी website भी डाली हुई है अब मैं बात करूंगी इसके texture की किसका texture कैसा है तो मैं आपको दिखाते हूं जैसा कि मैं आपको यह पूंप टाइक में आता है तो जब आप इसके pump को कलर में आता है आप देख सकते हैं अब मैं आपको इसे अपने हैंड पर अपलाई करके दिखाऊंगी आप देख सकते हैं यह कितना एजली आपकी स्कीन में जो है अब्जोर्ब हो जाता है और कितने अच्छे सापकी स्कीन को मोस्टराइज कर देता है आप देख सकते हैं आपकी स्किन पर एक हलकी सी साइन भी आ जाती है और मैं एक बात और बताना चाहूंगी कि यह लोशन इतना अच्छा है कि आप जब भी से अपनी बोड़ी पर अपलाई करेंगे आपको कभी भी इस्टिकी या चिप चिपा जो लगता है वह कभी फील नहीं होगा यह काफी अच्छा मोस्टराइजर है काफी अच्छे आपकी स्किन को मोस्टराइज करेगा और हलकी हलकी साइन भी आपकी जो है स्किन में एड होगी और एजीली एबजोब हो जाता है तो मेरी तरफ से तो यह highly recommended product है जिनकी skin dry है या normal to dry भी है वो इसे easily जो है आप यूज़ कर सकते हैं और आप चाहें तो आप इसे summer में भी यूज़ कर सकते हैं मैं तो इसे summer में भी यूज़ करने वाली हूँ क्योंकि यह product में मुझे तो काफ की पसंद आया तो I think आपके लिए मेरी वीडियो थोड़ी सी helpful रही होगी अगर आपके लिए थोड़ी सी भी helpful रही हो तो मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए और मेरी वीडियो को like कर दीजिए और जो subscribe के पास bell notification है उसे भी press कर लीजिए जिससे मैं आपके पास आराम से पहुंच जाएगा तो मिलती हूँ आपसे पनी next वीडियो में till then bye